अप्रेंड्स इनुविटिव आइडियाज चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपको नेटवर्किंग केबिल और उसकी कनेक्टर्स के बारे में बताना चाहूंगा और उसको कनेक्ट करके दिखाऊंगा यह कनेक्टर्स हैं नई नैटवर्किंग केबिल लैन केबिल कैसे बनाते हैं यह मैं आपको बताऊंगा उसकी कोडिंग कलर कोडिंग क्या होती है तो यह मेरे पास है कैट 6 केटेगरी 6 केबिल इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है और जहां तक मैं रिकमेंट करूंगा आप कैट 6 केबिल का ही यूज करें जब भी जरूरत पड़े और कनेक्टर्स जो है वो भी ब्रांडड क्वालिटी के जैसे की डी लिंक इत्यादी के ही लें तो सबसे पहले इसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी केबिल जितनी भी दूरी की आप लेना चाहते हैं दो कने आपको जरूरत प्लास्ट जैसा होता है लेकिन नैटवर्किंग के लिए यूज होता है देटिस क्रेंपिंग टूल और एक कटर या ब्लेड जो भी लेना चाहेंगे तो सबसे पहले इसकी जो ऊबर की प्लास्टिक है लेयर है उपर की यह हम हटाएंगे तो करीब दो सेंट सेंटीमीटर तक इसकी कोटिंग जो है प्लास्टिक की वह आप हटाईए इस जगह से यहाँ पर देखिए यह जगह है स्पेस है केविल का कवर हटाने के लिए तो इसको केविल को लगभग 2 सेंटीमीटर गैप्रॉक्स इसमें रखेंगे और इसको ट्विस्ट कर देंगे को घुमा देंगे तो यह जो ऊपर का कवर है यह हट जाएगा और इस तरह से आपको इसमें यह आठ वायर्स मिलेंगे इनमें कुछ कलर्स हैं कलर्स आप देख सकते हैं और बीच में यह सपोर्टिंग प्लास्टिक या सिल्क का धागा होगा उसको आप हटा दीजेगा तो इसमें आप देखिए दो दो वायर चार जगें है ये इसमें ओरेंज वायर्स वायर्स दो तरह के वायर होते हैं एक प्लेन कलर में होता है और एक वायर्स शेड के साथ होता है तो यहाँ पर देखिए यह wire जो है orange white है और यह wire जो है वो pure orange है इसी तरह से चारो pairs में इसी type की coding होगी अगला wire जो है वो green white उसके बाद green उसके बाद next wire जो है वो है blue white और उसके बाद blue और last wire जो है वो है brown white and brown इसका color का detail मैं comment section में दूँगा description में वहाँ पर आप देख लीजिएगा तो इसको pairing करने के लिए इसको cross cable बनाईएगा ताकि speed आपको अच्छी मिले और कितनी भी लंबी cable आप बना सकते हैं इससे 10 मीटर 20 मीटर 30 मीटर तो यह जो है orange white orange सबसे पहले orange कीजिएगा cross cable के लिए orange white orange उसके बाद green white ग्रीन white के बाद आपको लेना है blue plain blue color वायर orange white orange green white blue उसके बाद blue white लेना है उसके बाद लेना आपको green और लास्ट में brown white and brown तो इस तरह से आपकी color coding हो जाएगी औरेंज वाइट औरेंज orange white orange green white blue blue white green और brown white brown अब ये वायर आपको straighten करना है बिलकुल सीधे करना है और चिपका के रखने है बिलकुल मिले हुए होने चाहिए ये सारे वायर्स एक सीरीज में जिव सीरीज मैंने अभी अभी बताई है उस तरह से बिलकुल आप इनको straight कर लीजेगा straight हो जाने के बाद आप देख लीजेगा कि आपका serial order तो नहीं disturb है कहीं serial order orange white orange green white blue blue white green and brown white brown ये serial order आने के पाद आपको scrimping tool से बिलकुल मिला के आपको इस जगे से यहां पर cutter दे रखा है यहां से जो आपको pin दिखाई पड़ रहा यह नीचे की side में हो और इस तरह से जहां यह connectors के point देख रहे हैं इस तरह से आप इसमें enter करा दीजेगा और enter कराने के बाद इसको अच्छी तरह से दख्का दीजेगा पीछे से press कीजेगा जब आप sure हो जाएं कि wire पूरी तरह से अंदर पहुँच चुके हैं उसके बाद यह crimping tool लीजेगा और यहां पर यह जो beach वाला portion है यह land connectors को connect करने के लिए है आप इसको इसमें insert कराईएगा और insert कराने के बाद यह देख लीजेगा कि यहां तक आ जाए और इसके बाद इसको press कर दीजेगा थोड़ा सा आगे पीछे कीजिगा connector और इसको आराम से press कर दीजेगा तो इस तरह से हमारा यह एक connector connect हो गया है अगर आपकी networking cable कहीं तोट गई है या आपको दूसरा connector लगाना है तो वहां पर भी इसी process से आप लगा सकते हैं तो एक तरफ का यह connector connect हो गया है और यह वीडियो end तक देखिएगा क्योंकि इसमें मैं एक चीज और बताऊंगा जिससे कि यह यहां पर joint है न जो वह खराब ना हो केवेल आपकी मुड़ने के बाद यह तूटे नहीं तो इसी तरह से दूसरा connector हम connect करेंगे पहले wire को छी लेंगे लगभग 2 cm और उसी series में लगाएंगे हम इसको series थी हमारी orange white पहले इसके बाद फिर orange इसके बाद था green white उसके बाद blue color फिर blue white उसके बाद pure green और brown white और brown इसको इसको straighten करेंगे सीधा करेंगे wires को बिलकुल series देख लीजेगा आप उसी series से है या नहीं है orange white orange green white blue blue white green and brown white brown अब इनको आप यहां से cutter करके level कर दीजेगा बिलकुल एक समान और दूसरा connector उसका जो pin है वो नीचे की side रहे और यह जो copper connectors है यह उपर की ओर है उसके बाद इस cable को connector में insert कराएंगे इंसर्ट कराने के बाद थोड़ा सा प्रेस करेंगे अंदर की और और इसके बाद connectors क्रिम्पिंग टूल से इसको हम प्रेस कर देंगे ताकि यह जो copper connectors है वायर में अच्छी तरह से fix हो जाए connect हो जाएं इस तरह से हमारी यह लगभग दो मीटर की networking cable cross connection वाली cable तयार हो गई है अक्सर देखा गया है कि हम जादत और लोग इसी तरह से cable को लगा देते हैं और छोड़ देते हैं तो इसको यहां से टूटने का खत्रा बढ़ जाता है यहां से disconnect होने का खत्रा बढ़ जाता है जिससे हमें बार बार दिक्कत होती है तो उससे बचने के लिए आपको करना क्या है मैं यह method अपराई कर रहा हूं और बहुत successful है और एक एक cable जहां कहीं भी मैंने install की है यह वहां से कोई भी complaint नहीं आई है अभी तक करीब एक साल डेर साल हो गया है लग बग इसके लिए मैं एक taping वाला फॉर्मूला अपनाता हूं इसके लिए टेप लेंगे बिजली वाला टेप एलेक्ट्रिक टेप और उसको इस जगह पर लगा के इसको लॉक कर देंगे एक तरह से यह लॉक का काम करेगा और केबिल हमारी खिचेगी नहीं इसको इस पिन से नीचे से कीजिएगा टेप अच्छी तरह से लगाईएगा तो यह जो हमारी केबिल कनेक्टर्स है एक तरह से ओरिजिनल की तरह दिखने लगा है और यहां से खिचने का खत्रा भी कम हो गया इसका और मुडने पर भी यह केबिल यहां से खराब नहीं होगी इसी तरह से आप दूसरी कनेक्टर्स में भी टेप लगा सकते हैं दोनों तरफ टेप लगाने के बाद हमारी केबिल कुछ इस तरह से दिखेगी अब यह कनेक्टर्स आपके जल्दी से खराब नहीं होंगे और यह बहुत अच्छी ट्रिक है टेप लगाने वाली और क्रॉस केबिल बनाईए मैंने ताकि आप अगर इसकी लंबाई 50 मीटर तक करीब कर देते हैं अब भी आपकी स्पीड जो है लैन की वो कम नहीं होगी बहुत ही प्रॉपर तरीके से यह बनाया गया है तो फ्रेंड्स अगर आपके यह वीडियो या जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और प्लीज अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इन्योविटिव आइडिया इस चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और LAN Connectors और उसके बारे में आगे वी वीडियो में डालूँगा अपडेट करूँगा आप लोगों को और नेक्स्ट वीडियो में मैं बताना चाहूँगा कि इसकी नेटवर्किंग में शेरिंग किसी भी फाइल की एक PC से दूसरी PC या लैबटॉप में कैसे करते हैं प्लीज देखते रहिया का इनोविटिव आइडियाज थैंक्स वर वाचिंग